हेलो दोस्तों, आज से हम पढ़ेंगे स्पेशल करेंट अफेयर्स के साथ साथ Static GK और जीएस, जिसमें कि 50 प्लस क्वेश्चन शामिल हैं, जो कि Physics, Chemistry, Biology, History और Geography से लिया गया है। आपको इस छोटे से वीडियो में आप इसको देखेंगे, आप भी बोलेंगे अरे वाह क्या वीडियो बना है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने संपर्क मोबाइल ऐप लॉन्च किया दोस्तों? उत्तराखंड ने। उत्तराखंड ने संपर्क दीदी मोबाइल ऐप लॉन्च किया। उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, जिसकी स्थापना 1936 में दोस्तों हुई थी। सबसे पुराना नेशनल पार्क है ये। इसका पूर्व नाम हेली नेशनल पार्क है। आपको बता दें कि उत्तराखंड में ही फूलों की घाटी है, याद रखिएगा, उत्तराखंड में फूलों की घाटी। नेक्स्ट है, हाल ही में जम्मू कश्मीर का पहला कोरोना मुक्त जिला दोस्तों कौन बना है? पुलवामा बना है। जबकि पहला कोरोना मुक्त राज्य आपसे पूछे तो आप बोलिएगा गोवा है, और दूसरा राज्य जो है मणिपुर है। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोविड नाइन्टीन के कारण 2020 में अपना अम्बुबाची मेला रद्द कर दिया दोस्तों? असम ने। असम ने जो है अम्बुबाची मेला रद्द कर दिया है। नेक्स्ट है, किस राज्य सरकार ने यम कोविड nineteen mobile app launch किया है दोस्तों? मिजोरम ने। मिजोरम ने यम कोविड nineteen mobile app launch किया है। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में उषा गांगुली का निधन हो गया, वे कौन थीं? वे दोस्तों उषा गांगुली जो थीं रंगमंच की निदेशक थीं, रंगमंच निदेशक थीं। हाल ही में किसने hashtag my book my friend अभियान शुरू किया है दोस्तों? एमएचआरडी ने। एमएचआरडी ने hashtag my book my friend अभियान शुरू किया है। नेक्स्ट दोस्तों, हाल ही में भारत की पहली कोविड नाइन्टीन सैंपल कलेक्शन लैब का शुभारंभ दोस्तों किसने किया? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कोविड नाइन्टीन सैंपल कलेक्शन का शुभारंभ किया। हाल ही में किस राज्य सरकार ने खोंगजोम दिवस मनाया दोस्तों? मणिपुर राज्य सरकार ने खोंगजोम दिवस मनाया। नेक्स्ट दोस्तों, हाल ही में किसने भारत में लॉकडाउन लर्नर्स सीरीज का शुभारंभ किया दोस्तों? यूएनओडीसी ने। यूएनओडीसी ने लॉकडाउन लर्नर्स सीरीज का शुभारंभ किया दोस्तों। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने डब्ल्यूएचओ को 30 मिलियन अमेरिकी डॉलर अनुदान देने की घोषणा की है दोस्तों? चीन ने। चीन ने डब्ल्यूएचओ को 30 मिलियन अमेरिकी डॉलर अनुदान देने की घोषणा की है। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में किस राज्य में serve the seniors initiative helpline सेवा का शुभारंभ किया गया दोस्तों? जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में serve the senior initiative helpline सेवा का शुभारंभ किया गया है।
नेक्स्ट दोस्तों, हाल ही में किस देश में भारतीय उच्चायोग ने व्यापार संवर्धन पर वेबिनार का आयोजन किया है? बांग्लादेश ने। बांग्लादेश ने भारतीय उच्चायोग के व्यापार संवर्धन पर वेबिनार का आयोजन दोस्तों किया गया है। नेक्स्ट दोस्तों है, हाल ही में कहाँ पर वर्ल्ड गेम्स 2022 के आधिकारिक लोगों का अनावरण किया गया दोस्तों? अमेरिका में। अमेरिका में वर्ल्ड गेम्स 2022 के आधिकारिक लोगों का अनावरण किया गया है। नेक्स्ट दोस्तों है, हाल ही में किस राज्य ने नाना देशमुख गौरव ग्राम सभा पुरस्कार जीता है दोस्तों? जम्मू कश्मीर ने। जम्मू कश्मीर ने नाना देशमुख गौरव ग्राम सभा पुरस्कार दोस्तों जीता है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय मूल के किस भारतीय नागरिक को अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने शीर्ष विज्ञान बोर्ड के सदस्य के रूप में नियुक्त किया है दोस्तों? सुदर्शनम बाबू को। सुदर्शनम बाबू को। अब आइए दोस्तों हम पढ़ेंगे Static GK व जीएस के बारे में, जो कि यहाँ पर पहले हमने Physics लिया है, फिर केमिस्ट्री, फिर Biology, फिर History, फिर Geography, ऐसे चलता रहेगा। पहला क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर लिया गया है, पास्कल इकाई है, बताइए किसकी होती है? दाब की होती है। दाब की इकाई दोस्तों क्या होती है? पास्कल भी होती है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर भी होती है, बार भी होती है, क्योंकि दाब का फार्मूला दोस्तों क्या होता है? P equal to F by A, force upon area. इसका दोस्तों बीमा क्या होता है? यम एल के power minus one, T power minus two. Next दोस्तों है, पारसेक मात्रक है, बताइए किसका है दोस्तों? है दूरी का होता है। तो दूरी का मात्रक दोस्तों पारसेक भी होता है और प्रकाश वर्ष भी होता है, ये भी आया हुआ क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन दोस्तों है, डॉबसन इकाई का प्रयोग किया जाता है किसके मापन में? ओजोन परत की मोटाई मापने में डॉबसन इकाई का प्रयोग किया जाता है। ध्यान दीजिएगा। पत्थर को ठोकर मारने से व्यक्ति को चोट लगने का क्या कारण है बताइए? प्रतिक्रिया बल। आप पढ़े होंगे न्यूटन थर्ड लॉ, उसमें बताया गया होगा एक्शन रिएक्शन। लास्ट क्वेश्चन दोस्तों है, दूध को मथने पर क्रीम अलग हो जाती है, इसका दोस्तों क्या कारण है? अपकेंद्र बल। अपकेंद्र बल के कारण ही दूध को मथने पर क्रीम अलग हो जाती है दोस्तों। अपकेंद्र बल जो होता है अभिकेंद्र बल के विपरीत लगता है, क्योंकि इसका फार्मूला वही होता है F equal to M V square by R, लेकिन यहाँ पे आगे लग जाएगा माइनस। अब आइए दोस्तों पढ़ते हैं केमिस्ट्री से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पहला है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित होता है दोस्तों? अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया। अनियंत्रित नाभिकीय संलयन अभिक्रिया। सेकंड क्वेश्चन दोस्तों है, सूर्य में नाभिकीय ईंधन होता है हाइड्रोजन। सूर्य में नाभिकीय ईंधन दोस्तों क्या होता है? हाइड्रोजन होता है। हीलियम के नाभिक में दोस्तों क्या होता है? हीलियम के नाभिक में दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन होते हैं।
नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर क्या होता है? नाभिकीय विखंडन में ट्रिगर न्यूट्रॉन होता है। क्यूरी किसकी इकाई होती है दोस्तों? रेडियो एक्टिविटी, रेडियो सक्रियता की इकाई होती है। क्यूरी रेडियो सक्रियता की इकाई होती है दोस्तों। दोस्तों हम चाहें तो इसकी व्याख्या कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों वीडियो लंबा हो जाएगा। अब आइए दोस्तों पढ़ते हैं Static GK GS में Biology पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों है, मनुष्य का पाचन क्रिया का प्रारंभ कहाँ से होता है? मनुष्य का पाचन क्रिया का प्रारंभ कहाँ से दोस्तों होता है? मुख से होता है, मुख से होता है। सेकेंड दोस्तों है, सोडियम का कार्य क्या है बताइए। यह रक्त दाब को नियंत्रित करने में सहायक होता है, पहली बात। सेकेंड दोस्तों ये भी लाभ है कि जल का संतुलन बनाए रखता है। कौन दोस्तों? सोडियम। थर्ड दोस्तों है, पोटेशियम का तब बताइए क्या कार्य होता है। यह हृदय की धड़कन और नाड़ी संस्थान के कार्यों को संचालित करता है। कौन? पोटेशियम। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन जल में घुलनशील होता है दोस्तों? ये दोस्तों सबको मालूम है, बी व सी होता है। लास्ट दोस्तों क्वेश्चन है, पीयूष ग्रंथि को किस नाम से भी जाना जाता है? एक नाम और ने बताइए दोस्तों, मास्टर ग्रंथि। मास्टर ग्रंथि को पीयूष ग्रंथि भी कहते हैं, ये भी सब लोग जानते हैं। दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन हैं सब किसी न किसी एग्जाम में आए हुए हैं। आइए दोस्तों पढ़ते हैं स्टैटिक history के बारे में। पहला क्वेश्चन दोस्तों है, उड़ीसा में कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? राजा नरसिंह देव प्रथम ने। राजा नरसिंह देव प्रथम ने उड़ीसा में कोणार्क मंदिर का निर्माण करवाया था। सेकेंड क्वेश्चन दोस्तों है, अंकोर वाट विष्णु मंदिर कहाँ पर है दोस्तों? कंबोडिया में है। यह मंदिर विश्व का विशालतम मंदिर है दोस्तों। इस मंदिर की दीवारों पर रामायण और महाभारत की कहानियाँ उभरी हुई मूर्तियों में अंकित है। नेक्स्ट दोस्तों है, बाबर ने अपने बाबरनामा में किस हिंदू राज्य का उल्लेख किया है बताइए? मेवाड़ हिंदू राज्य का। बाबर ने अपने बाबरनामा में मेवाड़ हिंदू राज्य का उल्लेख किया है। इसमें यह भी दोस्तों जानिए, बाबर ने 1526 ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध किया था, जिसमें इब्राहिम लोदी को दोस्तों क्या किया था? पराजित कर दिया था, हरा दिया था। उसके बाद दोस्तों क्या किया उसने? भारत में मुगल राजवंश की स्थापना किया। ये भी दोस्तों जानिए कि बाबर ने तुर्की भाषा में लिखित अपनी आत्मकथा क्या था दोस्तों? तुजुक ए बाबरी में दो हिंदू राज्यों जैसे मेवाड़ व विजयनगर का उल्लेख किया था। उसकी दोस्तों आत्मकथा दोस्तों क्या थी? तुजुक ए बाबरी। दोस्तों ये किसमें थी? पहले तुर्की भाषा में थी।
नेक्स्ट है दोस्तों, वह युद्ध बताइए जिसमें भारत में मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई थी। तराइन के द्वितीय युद्ध। तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद ही मुस्लिम शक्ति की स्थापना हुई थी भारत में। दोस्तों ये भी जानिए, भारत में मुस्लिम सत्ता का संस्थापक किसे माना जाता है बताइए? मोहम्मद गोरी को। मोहम्मद गोरी को भारत में मुस्लिम सत्ता का संस्थापक माना जाता है। दोस्तों ये भी जानो, मोहम्मद गोरी ने अपने भारतीय अभियान की शुरुआत कब की थी? ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में थट्टा पर आक्रमण करके किया था। दोस्तों ये जो बताया गया अभी वो तराइन का द्वितीय युद्ध था, लेकिन बताइए तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था, किसके बीच में हुआ था? तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था, पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में हुआ था, जिसमें मोहम्मद गोरी हारा किससे? पृथ्वीराज चौहान जी से, और चौहान जी ने मोहम्मद गोरी को वहाँ से पराजित करके भगा दिया था। लेकिन दोस्तों एक वर्ष के बाद मोहम्मद गोरी माना नहीं, एक वर्ष के बाद पुनः आया और चौहान जी से पुनः युद्ध किया और युद्ध किया, लेकिन इस युद्ध को दोस्तों क्या बोलते हैं? तराइन का द्वितीय युद्ध बोलते हैं। और उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान जी हार गए। इसके बाद गोरी दिल्ली पर अधिकार कर लिया। ये था दोस्तों इसके बारे में पूरा व्याख्या। नेक्स्ट है दोस्तों, सम्राट अकबर द्वारा किसको जरी कलम की उपाधि प्रदान की गई थी? जरी कलम की उपाधि किसको प्रदान की गई थी दोस्तों? मोहम्मद हुसैन को। मोहम्मद हुसैन को सम्राट अकबर के द्वारा जरी कलम की उपाधि प्रदान की गई थी। दोस्तों ये भी जानिए, अकबर के दरबार में सबसे अच्छा सुलेखक दोस्तों कौन था? यही मोहम्मद हुसैन कश्मीरी था। इन्हीं को ना जरी कलम की उपाधि दी गई थी। और दोस्तों ये भी जानिए, अकबर ने श्रेष्ठ चित्रकार अब्दुल इसमद को सीरी कलम अर्थात मधुर लेखनी की उपाधि दी थी। मतलब दोस्तों मोहम्मद हुसैन को जरी कलम की उपाधि दी थी, जबकि अब्दुल इसमत को सीरी कलम मधुर लेखनी की उपाधि दी थी। दोस्तों कौन दिया था दोस्तों? अकबर, सम्राट अकबर। ये दोस्तों आईएमपी है। अब आइए दोस्तों पढ़ते हैं Geography से, जो कि सौरमंडल से लिया गया सारा क्वेश्चन, जो कि ट्वेंटी प्लस है। पहला क्वेश्चन दोस्तों है, सौर प्रणाली के खोजकर्ता दोस्तों कौन है बताइए? कॉपरनिकस। कॉपरनिकस जो है सौर प्रणाली के खोजकर्ता हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, सबसे बड़ा व भारी ग्रह क्या है? बृहस्पति। सबसे बड़ा व भारी ग्रह होने के साथ साथ बृहस्पति जो है सर्वाधिक उपग्रहों वाला भी ग्रह होता है, जिसके पास 79 ग्रह हैं।
सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह दोस्तों कौन है? बुध है, जिसे मरकरी भी कहते हैं। सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह बुध होने के साथ साथ यह सूर्य से सबसे निकट स्थित ग्रह है बुध। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, पृथ्वी के सबसे निकट स्थित, देखो सूर्य के सबसे निकट दोस्तों कौन था? बुध था। लेकिन अब कह रहे हैं कि पृथ्वी के सबसे निकट कौन है? शुक्र ग्रह है। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, सूर्य व पृथ्वी से सबसे दूर स्थित ग्रह कौन है? बताइए। सूर्य व पृथ्वी से सबसे दूर स्थित ग्रह कौन है? वरुण ग्रह है। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, पृथ्वी का पड़ोसी ग्रह कौन है? पृथ्वी का पड़ोसी ग्रह कौन है? शुक्र व मंगल है। शुक्र व मंगल जो है पृथ्वी का पड़ोसी ग्रह है। पृथ्वी अगला है, पृथ्वी का निकटतम तारा कौन है? बताइए। पृथ्वी का निकटतम तारा दोस्तों सूर्य है। सूर्य का निकटतम तारा कौन है? पृथ्वी का निकटतम तारा तो आप सूर्य बता दिए। सूर्य का निकटतम तारा दोस्तों कौन है? प्रॉक्सिमा सेंचुरी। प्रॉक्सिमा सेंचुरी सूर्य का निकटतम तारा है दोस्तों। नेक्स्ट दोस्तों है, बिना उपग्रहों वाला ग्रह बताइए कौन है? बिना उपग्रहों वाला ग्रह कौन सा है? बुध व शुक्र। बुध व शुक्र के पास कोई उपग्रह नहीं है। बताइए दोस्तों, लाल ग्रह कौन है? सब लोग जानते हैं मंगल। हरा ग्रह दोस्तों कौन है? वरुण। पीला ग्रह दोस्तों कौन है? बृहस्पति। नीला ग्रह दोस्तों कौन है? अपनी ग्रह पृथ्वी। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, लेटा ग्रह दोस्तों कौन है? लेटा हुआ ग्रह या कहो सर्वाधिक गैसों से घिरा ग्रह कौन है? अरुण। लेटा हुआ ग्रह सर्वाधिक गैसों से घिरा हुआ ग्रह दोस्तों अरुण है। अगला क्वेश्चन दोस्तों है, सबसे कम घनत्व वाला ग्रह दोस्तों कौन है? सबसे कम घनत्व वाला कहो दोस्तों या वलय, यहाँ वाले हो गया, वलय छल्ला युक्त ग्रह दोस्तों कौन है? शनि ग्रह। शनि ग्रह जो है सबसे कम घनत्व वाला वलय अर्थात छल्ला युक्त ग्रह होता है। शनि ग्रह के रिंग्स जो छल्ला दोस्तों है उसके खोजकर्ता दोस्तों कौन है? गैलीलियो हैं। पृथ्वी की बहन या जुड़वा ग्रह दोस्तों कौन है? शुक्र है। भोर का तारा या सांझ का तारा भी शुक्र है। सर्वाधिक चमकीला तारा दोस्तों साइरस या डॉग स्टार है। साइरस या डॉग स्टार है। नेक्स्ट है, सर्वाधिक चमकीला व गर्म ग्रह दोस्तों कौन है? शुक्र है। शुक्र जो है सर्वाधिक चमकीला भी होता है और गर्म ग्रह भी होता है। तब बताइए दोस्तों कि सर्वाधिक ठंडा ग्रह कौन है? बताइए। वरुण। वरुण जो होता है सर्वाधिक ठंडा ग्रह होता है।
नेक्स्ट है, शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह कौन है? टाइटन। टाइटन जो है शनि ग्रह का सबसे बड़ा उपग्रह है। दोस्तों हमने यहाँ पर इस छोटे से वीडियो में आपको ढेर सारे क्वेश्चन जो बताए हैं, आपको अच्छा लगेगा तो इसको लाइक और सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। Thank you.